तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किस तरह से आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन के जो है किसी भी Application पर दोस्तों आप अपना खुद का फ़ोटो या अपना गर्लफ्रेंड का फ़ोटो या किसी का भी फ़ोटो दोस्तों आप अपने किसी भी apps के icon में लगा सकते हैं। सो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए, दो मिनट का वीडियो है, आपको पूरा प्रोसेस जो है समझ में आ जाएँगे। अभी आप मेरे फ़ोन में यहाँ पर देख पा रहे हैं दोस्तों कि किस तरह से मैंने जो है सभी Application पर जो है अपना फ़ोटो, गर्लफ्रेंड का फ़ोटो, सभी किसी का भी फ़ोटो यहाँ पर मैं लगा करके रखा हूँ। तो दोस्तों आपका टाइम वेस्ट किए बिना चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों इस ट्रिक को करने के लिए आपको ना एक Application की ज़रूरत होगी, जिसको मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि आपको डाउनलोड कहां से करना है। सबसे पहले आप Application को डाउनलोड करेंगे ना तो आपके सामने दोस्तों इस तरह से एक लॉन्चर जो है होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर जो है किसी भी Application पर अपना फ़ोटो लगाना चाहते हो, सपोर्ट that मेरे मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर देखिए व्हाट्सअप का ऑप्शन है, तो इस पर जो है मैं किसी अपना एक फ़ोटो लगाना चाहता हूँ, इस पर इसको मैं क्लिक करके रखूँगा और क्लिक करके रखने के बाद फ्रेंड्स इसको मैं अपना होम स्क्रीन पर लेकर के आ जाऊँगा। तो दोस्तों ये जो Application है व्हाट्सअप होम स्क्रीन पर लाने के बाद आपको दोस्तों इस पर क्लिक करके रखना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर एक देखिए पेंसिल का icon दिख रहा है, तो आपको दोस्तों यहाँ पर पेंसिल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों अगर आप चाहते हो इस व्हाट्सएप का नाम बदलना तो यहाँ पर यदि इसको आप एम एस प्लेयर रखना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर कर सकते हो। आपको यहाँ से दोस्तों एम एस प्लेयर लिख लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एम एस प्लेयर लिख लेता हूँ, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर इसका नाम भी चेंज हो जाएगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको फ़ोटो लगाने के लिए आपको जो यहाँ पर चेंज icon वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको दो ऑप्शन आता है, यूज़ डिफ़ॉल्ट icon और सेलेक्ट पिक्चर। तो आपको दोस्तों यहाँ पर पिक्चर लगाने के लिए सेलेक्ट पिक्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपके मोबाइल फ़ोन में जितना सारा फ़ोटो रहेंगे ना वो सारे फ़ोटो दोस्तों आपको यहाँ से शो कर देंगे। आप जिस किसी फ़ोटो को दोस्तों यहाँ पर लगाना चाहते हो उस फोटो को आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर इस फोटो को सेलेक्ट कर लिया हूँ। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे यहाँ पर सेव वाले ऑप्शन में आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सेव कर लिया हूँ। दोस्तों ये मेरा व्हाट्सअप है, लेकिन मैं इसको एम एस प्लेयर को लिख करके रखा हूँ, किसी को भनक भी नहीं लगा कि ये जो मेरा व्हाट्सअप है। कोई दोस्तों यहाँ पर इसको खोल भी नहीं सकता है, क्योंकि वो जानेंगे कि ये तो व्हाट्सअप का icon है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा व्हाट्सअप जो कोई चेक भी नहीं कर पाएगा। ये तो बहुत अच्छा ट्रिक है दोस्तों। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि किस तरह से मैंने यहाँ पर जो है किसी एक गर्ल का फोटो जो है एम एस प्लेयर सॉरी यहाँ पर व्हाट्सअप के अंदर जो मैंने इसको सेट करके रखा है। तो दोस्तों मैं अब मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा ना तो मेरे व्हाट्सअप यहाँ पर ओपन होगा, ना कि यहाँ पर एम एस प्लेयर, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह से मोबाइल से रिलेटेड तमाम तरह के टिप्स एंड ट्रिक मिलते रहेंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूं कि आपको इस Application को किस तरह से डाउनलोड करना है। सिंपली आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है, ठीक है, A P X launcher, A P E X launcher, ठीक है। तो आप जैसे यहाँ पर ए पी एक्स लंचर लिख करके सर्च करोगे तो आपके सामने दोस्तों ये Application आ जाएंगे। आपको दोस्तों इसे इंस्टॉल करके जो है अपना मोबाइल फ़ोन में ओपन कर लेना है।